हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो देखिए, मैं आज एक रेसिपी लेकर आई हूँ। यह है पालक पनीर की रेसिपी जो घर पे बहुत आसानी से बन जाता है। और मैं जो भी बनाती हूँ घर के ही सामान से इंग्रेडिएंट्स बनाती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं कुछ बाहर से ख़रीदने की ज़रूरत पड़ता है, जो अवेलेबल होता है उसी से मैं दिखाती हूँ बना करके। तो ये देखिए, पालक पनीर की रेसिपी है और ये बहुत स्वादिष्ट होता है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो देखिए, मैं आप सबको दिखा रही हूँ कितना अच्छा लग रहा है देख करके। आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं किस तरह पालक पनीर घर पे बनाती हूँ दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मैं पालक ले ली हूँ दो बंडल और उसको मैं अच्छी तरह से साफ़ करके तोड़ करके पत्ता धो करके ले ली हूँ। और फिर इसके बाद यहाँ पे मैं एक कढ़ाई ली हूँ जिसे मैं चूल्हे पे चढ़ा दी हूँ और उसमें मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पे दो गिलास पानी डालूँगी। और पानी डालने के बाद मैं देखिए, मैं पानी डाल चुकी हूँ इसमें। और पानी डालने के बाद अब यहाँ पे मैं एक चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ इसमें। मैं इसमें पालक को बॉयल कर रही हूँ। जो पालक का पत्ता मैं तोड़ के रखी हूँ ना, उसे मैं बॉयल कर लेती हूँ। ज़्यादा देर बॉयल नहीं करते हैं इसे, बस तीन मिनट बहुत है। तो मैं देखिए यहाँ पालक के पत्तों को मैं डाल चुकी हूँ उसमें और उसे ढक करके तीन मिनट के लिए छोड़ दूँगी। और जैसे ही तीन मिनट हो जाएगा ना, तीन मिनट में ही इसमें अच्छी तरह से बॉयल आ जाता है और ये पालक के पत्ता अच्छी तरह से सीज जाता है इसमें। तो यहाँ देखिए, मैं इसको दिखा रही हूँ, तीन मिनट हो चुका है और ये पालक के पत्ते जो है गल गए। ज़्यादा देर नहीं छोड़ना है क्योंकि इसमें ज़्यादा देर छोड़ने से ज़्यादा गल जाएगा और इसका जो कलर है ना वो अच्छा मतलब ग्रीन नहीं रहेगा। तो जिस कारण से इसको निकाल दी हूँ देखिए तुरंत में तीन मिनट के बाद। और निकालने के बाद यहाँ पे ठंडा पानी डालना है इसके ऊपर, क्योंकि ये गर्म है ना, तो गर्म जितना देर रहेगा तो इसका जो कलर है वो चला जाएगा इससे। तो पालक में ना ग्रीन कलर अच्छा लगता है, तो मैं ठंडा पानी डाल के धो ली हूँ उसे और उसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। और यहाँ पे अब मैं देखिए तीन मिर्च ली हूँ, हरा मिर्च है ये, और ये अदरक का टुकड़ा है, दो टुकड़ा है, और ये लहसुन है, और एक मैं बड़ा प्याज कट कर ली हूँ, और ये टमाटर दो, दो टमाटर मैं कट कर ली हूँ। अब उसके बाद वहाँ पे पालक मेरा ठंडा हो रहा है जो मैं बॉयल करके रखी हूँ, और यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, उसमें मैं दो चम्मच तेल डाल रही हूँ, सरसों तेल है ये। और तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा यहाँ पे मैं जीरा डालूँगी।
और जीरा के चटकते ही जीरा जैसे चटक जाएगा, उसके बाद जो मैं प्याज कट करके रखी थी ना, वो प्याज को डाल रही हूँ। रफली चॉप किया हुआ है क्योंकि इसे फिर पेस्ट बनाना है। और प्याज डालने के बाद लहसुन, अदरक और जो हरा मिर्च में कट करके सब रखी थी वो सब मैं डाल दूँगी। सब डाल करके इसे भून लेना है थोड़ी देर। गोल्डन ब्राउन कलर जैसे हो जाएगा ना, तब तक इसे भूनना है। तो यहाँ पे मैं भून लेती हूँ। और यहाँ पे टमाटर थोड़ा जैसे थोड़ा देर भून जाएगा ना प्याज, लहसुन, मिर्च, उसके बाद टमाटर डालते हैं। तो मैं यहाँ पे टमाटर भी डाल दे रही हूँ। पालक पनीर में जब मैं पालक जब बॉयल करती चीनी इसलिए डाली क्योंकि पालक थोड़ा सा ना कड़वा होता है, तो उसके कड़वापन को दूर करने के लिए मैं चीनी डाली हूँ एक चम्मच, ताकि कड़वापन कम हो। और टम, इसमें टमाटर ज़्यादा डालते हैं, इसलिए मैं दो टमाटर डाली हूँ। अब यहाँ पे मैं पनीर कट कर ली हूँ। ये घर का ही बना हुआ पनीर है, मैं जब भी पनीर बनाती हूँ घर पे ही बनाती हूँ, तो उसे मैं कट कर ली हूँ। और कट करने के बाद ये सब मेरा अभी भून ही रहा था, मैं इधर भून भी रही थी, उधर पनीर भी कट कर रही थी, ताकि दोनों काम जल्दी जल्दी हो जाए। तो ये भून गया है। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और उसे ठंडा होने के लिए थोड़ा देर छोड़ दूंगी, ताकि ठंडा हो जाएगा। उसके बाद मैं इसका पेस्ट बनाऊंगी। तो यहाँ पे मैं जो पालक बॉयल करके रखी थी उसे भी मैं मिक्सर ग्राइंडर में डाल ली हूँ। और देखिए पालक में डाल चुकी हूँ। और अब जो मैं प्याज टमाटर भून के रखी हूँ ना, आदि लहसुन सब, तो वो सबको भी मैं इसमें डाल लेती हूँ ग्राइंडर में। और हाफ ग्लास से भी कम वाटर है देखिए, उसे मैं इसमें ऐड कर लेती हूँ। और डाल के फिर मैं इसका, इसको, इसका पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। अच्छा से पीसना है, महीन पेस्ट होना चाहिए पालक पनीर में। और वो पेस्ट हो गया है। इसके बाद मैं यहाँ पे तेल डाली हूँ और फिर यहाँ पे देखिए एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, और ये है धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर। ये सबको मैं तेल में डाल के थोड़ी देर भून लूँगी, क्योंकि ये सब सूखा पाउडर है ना, तो ये सबको थोड़ी देर ही भूनना है, नहीं तो जल जाएगा नीचे से। और जैसे ये भून जाएगा उसके बाद जो मैं पेस्ट बना करके रखी हूँ ना, इसका पालक का और प्याज का, उसको मैं इसमें डाल लेती हूँ। तो मैं उसको डाल ली हूँ। अब इसे मैं भूनूंगी थोड़ी देर, लो फ्लेम पे ही भूनना है इसे। हाई पे ना बहुत ज़्यादा मतलब ये जल भी जाता है नीचे से, और बहुत ज़्यादा देखिए कैसे बाहर आ रहा है चूल्हे पर, सब तरफ फेंक रहा है पूरा। तो जिस वजह से लो फ्लेम पे ही भूनना है। अब यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ। ऐसे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालते हैं जो जितना खाते हैं।
नमक डाल के मिला चुकी हूँ। और जिस ग्राइंडर से मैं पीसी थी ना, उसमें थोड़ा बहुत लगा हुआ था तो उसमें पानी डाल के मैं जो बचा हुआ था उसे भी मैं ले ले रही हूँ इसी में। वैसे ही पतला करना ही था क्योंकि ज़्यादा गाढ़ा नहीं रहता है पालक पनीर, तो थोड़ा पानी में डाल ली हूँ उसी में डाल करके। अब ये सब बॉयल आ चुका है, थोड़ी देर हो चुका था। यहाँ पे देखिए मैं मलाई डाल रही हूँ इसमें। ये घर का मलाई जो होता है ना, दूध से निकलता है, वो मलाई मैं डाल रही हूँ यहाँ पे। आप क्रीम डाल सकते हैं, फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं पालक पनीर में। जैसे मैं मलाई मेरे पास था तो मैं मलाई ही डाल रही हूँ। और आप लोगों को मेरा रेसिपी पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो यहाँ देखिए मैं मलाई डाल चुकी हूँ और इसके बाद मैं पनीर जो कट करके रखी थी उसे डाल दूँगी। यहाँ पे पनीर को आप फ्राई भी कर सकते हैं, नहीं भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैं फ्राई नहीं की हूँ, ऐसे ही मैं कट करके डायरेक्ट डाल रही हूँ, क्योंकि ये घर का बना हुआ पनीर है, ताज़ा पनीर है, तो इसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो वो सब मैं डाल ली हूँ देखिए पनीर को। और सबसे लास्ट में गरम मसाला डालते हैं। इसमें गरम मसाला का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो सब मसाला के साथ नहीं डालते हैं। सबसे लास्ट में देखिए मैं यहाँ पे गरम मसाला डाली हूँ और डाल करके इसे ढक करके थोड़ी देर इसे छोड़ दूँगी चूल्हे पे ही, ताकि सब अच्छी तरह से जो भी मैं डाली हूँ ना सब मिल सके इसमें और थोड़ा अच्छा सब पनीर में भी जो ग्रेवी हो ना ऑब्जर्व कर सके, जा सके। तो मैं थोड़ी देर छोड़ दी थी। देखिए अभी मेरा पालक पनीर रेडी है। घर का बना हुआ बहुत ही हेल्दी होता है ये, पौष्टिक भी होता है। और लास्ट में मैं थोड़ा पनीर को ना ग्रेट कर ली थी, उसे डाल रही हूँ, ताकि देखने से ना बहुत अच्छा लगता है। ऊपर से पनीर थोड़ा थोड़ा डाल देते हैं चूर करके, तो इसको ग्रेटर से ग्रेट कर लेते हैं, पाउडर बना लेते हैं, उसको डालें ऊपर से। ये सब डाल दिए हैं। अब देखिए ये हो चुका है, मैं अब इसे बंद कर देती हूँ। आप लोग को मेरी रेसिपी पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।